हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। आप जितना अधिक जियोपॉलिटिकल न्यूज़ पढ़ेंगे और समझेंगे उतना अधिक आपको भरोसा होगा कि दुनिया में अगर ग्लोबल टेंशन बढ़ रहा है तो उसके पीछे एक देश जो सबसे अधिक रिस्पॉन्सिबल है वो है यूएसए। बीते कुछ सालों में खास करके जब से Russia ने यूक्रेन पे अटैक किया तब से Russia और China काफी क्लोज आए हैं, जो कि एक अपने आप में बहुत ही बड़ा सिरदर्द है यूएस के पॉइंट ऑफ व्यू से, और ये बहुत हद तक अच्छा भी है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ इसको हम समझेंगे इस वीडियो में कुछ एग्जाम्पल्स की मदद से। मगर आगे बढ़ूं उससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। क्योंकि हम जियोपॉलिटिकल न्यूज़ पढ़ रहे हैं और समझ रहे हैं, इसलिए हमारे लिए बेहद ज़रूरी होता है कि हम चीज़ों को बहुत ही न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से रहें और समझें। एक चीज़ आप इमेजिन करें कि अगर आज के डेट में China यूएस को चैलेंज ना कर रहा होता तो यूएस फ्री बैठा होता, और जब भी यूएस फ्री बैठा होता है तो वो कोई ना कोई मौका को तलाश करता है जहां पे वो दूसरे देश के इंटरनल पॉलिटिक्स में दखलंदाजी करता है और एक इस तरीके से प्रोपेगेंडा चलाता है जैसे कि उस देश में ह्यूमन राइट्स के वायलेशंस हो रहे हैं, और भी अलग-अलग तरीकों का उस देश के ऊपर एलिगेशन लगाता है और कोशिश करता है कि उस देश को इनडायरेक्ट तरीके से चलाया जाए। बेस्ट एग्जाम्पल हम देख सकते हैं पाकिस्तान के केस में। 2013 से जब से प्रेसिडेंट शी China को संभाले हैं तब से रेगुलर बेसिस पे China यूएस को चैलेंज करता हुआ आया है। इसके पीछे का वजह क्या है? तो इसके पीछे का वजह है कि ऑलमोस्ट पूरा का पूरा यूरोप, यूएस या यूं कह ले कि दुनिया का शायद ही कोई ऐसा देश होगा जो चाइनीज मैन्युफैक्चर्ड गुड्स कंज्यूम नहीं करता होगा। तो ये एज एन इंडियन हमारे लिए बेहद ज़रूरी होता है कि हम समझें कि अगर कोई देश यूएस को चैलेंज करता है या उसके पॉलिसीज पे सवाल उठाता है तो वो क्यों उठाता है। वहीं अगर हम बात करें Russia का, तो हम सबको यही पता है कि Russia के ऊपर sanctions लगाए गए हैं, लेकिन आज भी हमारे बीच बहुत ऐसे कम लोग हैं जिनको ये पता है कि Russia के ऊपर सिर्फ नाम के sanctions लगाए गए हैं। Russia से आज भी यूरोपियन कंट्रीज, यूएस या यूं कह लें कि वो सारे देश बढ़ चढ़कर बिजनेस कर रहे हैं जो ये कहते हैं कि Russia एक एग्रेसर है और जो ये क्लेम करते हैं मीडिया में आके कि उनके देश ने Russia के ऊपर sanctions लगाए हैं। अगर आप इस लाइन को पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से वेस्टर्न मीडियाज, यूएसए या कनाडा के जो मीडिया हैं वो Russia और China के जो एक्शंस होते हैं या जो उनके फॉरेन पॉलिसी होते हैं उसको काफी नेगेटिव तरीके से दिखाया जाता है। अगर हम सिर्फ रिसेंट का दो एग्जाम्पल लें, अगर हम russia ukraine war को कंसिडर करें और साथ में अगर हम इसराइल और पैलेस्टीन का भी अगर हम मसला को देखेंगे तो हमें समझ में आएगा कि वेस्टर्न कंट्रीज बढ़ चढ़ के वो सारे काम करते हैं जो उनको लगता है कि उनके पॉइंट ऑफ व्यू से सही है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर कोई और देश जिनके संबंध यूरोपियन कंट्रीज के साथ अच्छे नहीं है, अगर वो कोई भी काम करते हैं तो उनके ऊपर बढ़ चढ़कर एलिगेशंस लगाया जाता है। ध्यान रखें, आज भी फ्रांस के बहुत सारे कॉलोनीज हैं और ये वही फ्रांस है जो बढ़ चढ़कर ह्यूमन राइट्स और अलग-अलग टाइप के राइट्स के बारे में बातें करता है मीडिया में आके। उसके बाद अगर एक चीज आप लोगों ने नोटिस किया होगा तो चाहे वो प्रेसिडेंट she रहे, चाहे वो व्लादिमीर पुतिन रहे, ये जब भी किसी अपने काउंटर पार्ट से मिलते हैं तो उनके बैकग्राउंड में कुछ इस तरीके का हिस्टोरिकल बैकग्राउंड रहता है जहां पे ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग इमेज प्रेजेंट करते हैं। कहने का मतलब है कि ये अपने इतिहास के उस पन्ने को पलटते हैं जो काफी सुनहरा रहता है और जहां से ये इनडायरेक्टली अपने पावर को डिस्प्ले करते हैं। तो एज एन इंडियन हमें भी ये देखना है कि क्या हम अपने इतिहास को इस तरीके से प्रमोट कर रहे हैं जिस तरीके से प्रमोट करना चाहिए, या सिर्फ हम इलेक्शंस के आसपास ही आके अपने इतिहास के पन्ने को पलटते हैं। जैसा कि हम सभी को पता है कि प्रेसिडेंट पुतिन पांचवी बार Russia के प्रेसिडेंट बने हैं और Russia के प्रेसिडेंट बनते ही वो सबसे पहला जो फॉरेन विजिट करते हैं वो China करते हैं, जहां पे वो सिक्सटीन्थ और सेवनटीन्थ को China जाते हैं। जैसे ही वो China पहुंचते हैं या इसके बारे में अनाउंसमेंट होता है, ऑलमोस्ट सभी यूरोपियन कंट्रीज प्लस यूएस, कनाडा इस चीज को काफी बारीक तरीके से ऑब्जर्व करते हैं। जहां पे अगर China के अंदर कैपेबिलिटीज नहीं होता तो वो कभी भी Russia को होस्ट नहीं करते, और खास करके उस वक्त जब Russia ऑलरेडी वॉर में है। तो कहने का मतलब है कि प्रेसिडेंट पुतिन को भी मालूम था कि अगर वो China को ये कहेंगे कि वो उनके देश विजिट करना चाहते हैं तो China उनके रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करेगा। तो ये भी अपने आप में एक बहुत ही बड़ा एग्जाम्पल है जो बताता है कि किस तरीके से Russia और China दोनों मिलके यूएस के जो सुप्रीमेसी है उसको चैलेंज कर रहे हैं। वहीं अगर हम एक्सपर्ट्स की माने तो जिस तरीके से Russia और यूक्रेन वॉर हुआ है और यूरोपियन कंट्री साथ में यूएस इस वॉर को रोक नहीं पाए हैं, ये भी एक बहुत बड़ा वजह है कि क्यों Russia और China क्लोज आए हैं। तो वहीं अगर बात किया जाए, जैसे ही Russia ने यूक्रेन के ऊपर अटैक किया वैसे ही ग्लोबली ये कहा गया कि कोई भी रशियन ऑयल परचेज नहीं करेगा, लेकिन ठीक उसी वक्त China इंक्लूडिंग भारत बढ़ चढ़कर Russia से ऑयल परचेज करता है। इनफैक्ट China ईरान से भी ऑयल परचेज करता है। पर्सनली मुझे ऐसा नहीं लगता है कि हमारे बीच कोई भी ऐसे लोग होंगे जो पढ़े लिखे हैं और जिनको लगता है कि हम भारतीयों में क्षमता नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं क्षमता रहने के बावजूद जिस तरीके से स्किल डेवलपमेंट के ऊपर फोकस करना चाहिए था स्टेट्स को और सेंटर को, वो हम नहीं करते हैं। नतीजतन ये होता है कि इंडिया बढ़ चढ़कर आज भी सामान को इंपोर्ट करता है और एक्सपोर्ट या मैन्युफैक्चरिंग पे आज भी हमारा उस हिसाब से फोकस नहीं है। बहुत सारे हमारे बीच ऐसे लोग होंगे जो ये मान बैठे हैं कि Russia हमारा ऑल वेदर फ्रेंड है। नो डाउट Russia से हमारे संबंध काफी अच्छे हैं, लेकिन संबंध अच्छे हैं इसका ये मतलब नहीं है कि ये संबंध अच्छे ही रहेंगे। अगर भारत अपने कैपेबिलिटीज को इंप्रूव नहीं करेगा, अगर भारत बढ़ चढ़कर एक्सपोर्ट नहीं करेगा, तो ये कहने की जरूरत नहीं है कि कोई भी देश भारत को सपोर्ट नहीं करेगा। Russia China इसलिए पास आए हैं क्योंकि जो डिपेंडेंसी है Russia और China दोनों का एक दूसरे के ऊपर काफी बढ़ा है। ऑलमोस्ट 70% या यूं कह लें कि 70% से भी अधिक जो मशीन में टूल्स इस्तेमाल होते हैं वो डायरेक्टली Russia इंपोर्ट करता है China से। और उसके बाद अगर बात करें माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स का तो वो ऑलमोस्ट 90% के आसपास Russia इंपोर्ट करता है China से। तो कहने का मतलब है कि Russia डिपेंडेंट है China के ऊपर इन टर्म्स ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स या और भी अलग-अलग चीजों के लिए। तो इसलिए भी संबंध दोनों देशों के बीच में काफी अच्छे हुए हैं। वहीं पे अगर आप यूक्रेन और Russia वॉर को एनालाइज करेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि यूक्रेन को बहुत हद तक मिसलीड किया गया यूएस और यूरोपियन कंट्रीज के द्वारा, जहां पे यूक्रेन के प्रेसिडेंट जेलेंस्की अपने बुद्धि का इस्तेमाल ना करते हुए वो Russia से वॉर में कूद गए, जहां पे आज भी सारे के सारे यूरोपियन कंट्रीज Russia से बिजनेस कर रहे हैं और यूक्रेन को इस वॉर में इतना ज्यादा डैमेज हो गया है कि यूक्रेन इस वॉर डैमेज से निकलते निकलते कम से कम तो 40 से 50 साल वक्त लगेंगे, वो भी तब जब यूरोपियन कंट्रीज और यूएस कॉन्टिन्यूअस मॉनेटरी सपोर्ट करते रहेंगे। तो कहने का मतलब है कि अगर कहीं पे भी वॉर हो रहा या कॉन्फ्लिक्ट का सिचुएशन बन रहा तो वहां पे कहीं ना कहीं प्रेजेंस ऑफ यूएस आपको देखने को डेफिनेटली मिलेगा। तो अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें as a student point of view तो हमें समझ में आता है कि बेशक China से भारत के संबंध अच्छे नहीं हैं, लेकिन फिर भी हमें बहुत ही डीपली एनालाइज करना पड़ेगा कि अगर China यूएस को चैलेंज करता है तो वो क्यों करता है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.